हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त, मैं आपका गाइड, मैं आपका मेंटर Roneet चौरसिया। साथियों, एक नए वीडियो और एक नए ऑफिशियल अपडेट के साथ आपके सामने आ रहा है। जी हाँ साथियों, ये जो मैं वीडियो और ये जो मैं ऑफिशियल अपडेट आप लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूँ, ये यूपी पीसीएसजे एग्जामिनेशन से रिलेटेड है। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि यूपीपीसीएसजे के एग्जामिनेशन में जीके के पोर्शन में हमारे इसको ऐड कर दिया गया है। किसको ऐड कर दिया गया है? तो साथियों, ये जो 9 एक्ट आपको देखने के लिए मिल रहा है, जो 9 स्पेशल एक्ट देखने के लिए मिल रहा है, इसी 9 स्पेशल एक्ट की हम बात करते हैं। इसी 9 स्पेशल एक्ट को हमारे जीके के सिलेबस के अंतर्गत जोड़ दिया गया है। और इसी बुक के बारे में हम यहाँ पे डिटेल में एनालिसिस करेंगे, जो कि ये बुक हमारा है साथियों, ये हिंदी लैंग्वेज में बुक बनाया गया है। तो सबसे पहले ये क्या है? तो साथियों ये बुक नहीं, ये बेयर एक्ट है। और इस बेयर एक्ट और इसमें बेयर एक्ट के साथ साथ क्या दिया है, तो इस बेयर एक्ट के साथ आपको एमसीक्यू क्वेश्चन भी सॉल्व करने के लिए दिया गया है। तो एक के साथ एक फ्री दिया गया है, मींस कि बेयर एक्ट आप खरीदेंगे law success या विधि भारती पब्लिकेशन का, क्योंकि ये जो बुक निकाला जाता है साथियों ये विधि भारती पब्लिकेशन का है और विधि भारती पब्लिकेशन आपको ये चीज प्रोवाइड कर रहा है कि आप बेयर एक्ट खरीदेंगे तो बेयर एक्ट के साथ आपको एमसीक्यू इसके साथ फ्री देगा। ये अगर हम इस बेयर एक्ट की बात करते हैं साथियों, तो ये बेयर एक्ट आपको बाइलिंगुअल देखने के लिए मिलेगा। Hindi as well as English दोनों लैंग्वेजेस का यहाँ पे समावेश रखा गया, दोनों चीज आपको देखने के लिए मिलेगा। कर उत्तर प्रदेश सिविल जज जूनियर डिवीजन परीक्षा सामान्य ज्ञान विधि विशेषांक के लिए ये बनाया गया है। मीन्स कि हमारे जीके के पेपर नंबर फर्स्ट के अंतर्गत इसको इंक्लूड किया गया है, इसीलिए हम इसको क्या करेंगे, पढ़ेंगे। सबसे तो पहले हम इसके सिलेबस को यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे कि क्या-क्या सिलेबस हमारा डाला गया है। अगर हम 9 माइनर एक्ट की बात करते हैं तो 9 माइनर एक्ट में सबसे पहले हमको क्या देखने के लिए मिल रहा है, कर रहा है माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों के भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम। यहां से क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में बनेंगे और क्योंकि इसको आपके माइनर एक्ट के अंतर्गत डाला गया है साथियों, जब हमारा 2022 में पहली बार इसको डाला गया था तो आप देखे होंगे कि प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में स्टूडेंट्स को निराशा मिला था। इसलिए निराशा मिला था क्योंकि एक्सपेक्टेशन हमारा डेढ़ गुना क्वेश्चन आने का था, दो गुना क्वेश्चन आने का था, लेकिन क्वेश्चन गिन के 12 से 14 क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आपको मिले होंगे। मैंने भी पेपर को एनालिसिस किया था एट that time, तो 12 से 14 क्वेश्चन ही आपको देखने के लिए मिला था, क्योंकि वो फर्स्ट टाइम था। एग्जामिनर को भी लगा कि अगर मैं एक साथ बल्क में अगर 30 से 40 क्वेश्चन दे देता हूं तो स्टूडेंट्स के ऊपर एक बर्डन हो जाएगा, क्योंकि स्टूडेंट इतने कम टाइम में आपके लिए 9 एक्ट दिया गया था। 9 एक्ट पढ़ना कोई आसान बात होता नहीं है, लेकिन स्टूडेंट उसके बावजूद भी पूरे 9 एक्ट को धूमधाम से उनके द्वारा तैयार किया गया था और स्टूडेंट्स के द्वारा ये एक्सपेक्टेशन भी, ये कयास भी लगाई गई थी कि कम से कम उसमें 30 या 40 क्वेश्चन तो हमारे एग्जामिनेशन में जीके के क्वेश्चन में पूछेगा ही पूछेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था।
लेकिन अब जो आपका अपकमिंग एग्जामिनेशन आने वाला है यूपी जुडिशरी का, यूपीपीसीएसजे का, उसमें साथियों अब आपके क्वेश्चन के लेवल को बढ़ाया जाएगा और नंबर ऑफ क्वेश्चन को भी आपके इंक्रीज किया जाएगा। इसलिए इंक्रीज किया जाएगा क्योंकि एक बार इसका आउटपुट, एक बार इसका रिजल्ट देख लिया गया है, एक बार इसको डाल करके देख लिया गया है और ये सफल रहा है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं कि इस बार क्वेश्चन इसमें से बढ़ा करके आएंगे। जो हमारा सेकंड नंबर का एक्ट है साथियों, द डॉरी प्रोहिबिशन एक्ट है 1961 का। उसके बाद से the pre conception and pre natal diagnostic technique है, ये भी आपका सिलेबस है। The medical termination of pregnancy act भी आपका सिलेबस के अंतर्गत आता है। अब यहां पे बात करते हैं the protection of women from domestic violence act 2005 की अगर हम बात करते हैं तो ये भी आपके सिलेबस का ही पार्ट है। The sexual harassment of women at work place prevention prohibition and redressal act की बात करते हैं, यहां से भी आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टोटल 9 एक्ट ऐड किए गए थे और उन सभी 9 एक्ट को मैं यहां पे आपके सामने शो कर रहा हूं। The right of person with disabilities act की हम बात करते हैं, यहां इसको भी ऐड किया गया था। The indecent representation of women prohibition act 1986 की हम बात करते हैं, इसको भी इंक्लूड किया गया था। साथ ही साथ the protection of children from sexual offences 2012 ये भी एक्ट है। तो टोटल अगर हम काउंट करते हैं तो इस 9 एक्ट को आपके जीके में ऐड किया गया था, जनरल नॉलेज के पोर्शन में ये ऐड किया गया था, मेन आपके कोर लॉ के सब्जेक्ट में इंक्लूड नहीं किया गया था। ये जीके का पोर्शन है, इसीलिए हमें इसको जीके के तौर पे ही पढ़ना है। साथियों ये जो किताब निकाली गई है ये विधि भारती पब्लिकेशन का है और यही विधि भारती पब्लिकेशन के द्वारा इसको बेयर एक्ट के रूप में इसको निकाला गया है। अगर आप चाहते हैं कि विधि भारती पब्लिकेशन से आप जुड़े तो साथियों आप फ्लिपकार्ट से, अमेजॉन से और विधि भारती पब्लिकेशन से आप जाकर के क्या कर सकते हैं, अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो आप परचेस कर सकते हैं। अभी आपको छोड़ करके जाना नहीं है क्योंकि इस टाइप के तीन किताब हैं हमारे पास विधि भारती पब्लिकेशन के और तीनों का तीनों किताब मैं आपको दिखाऊंगा। सॉफ्ट कॉपी में देख लीजिए, अभी हार्ड कॉपी में भी दिखाऊंगा, साथ साथ इसके अंदर का पूरा कंटेंट भी अभी दिखाने वाला हूं कि क्या-क्या आपको यहां पे दिया जा रहा है। कोई ऐसी चीज तो नहीं आपको दिखाई जा रही है, कोई ऐसी चीज तो सिर्फ और सिर्फ कवर पेज ही दिखा करके हम नहीं ना चले जा रहे हैं, अभी हम वो चीज भी आपको यहाँ पे ऑब्जर्व कराएंगे। तो सबसे पहले इस किताब को आप हार्ड कॉपी में देख लीजिए। अगर हम हार्ड कॉपी की बात करते हैं साथियों तो यहाँ पे यही 9 माइनर एक्ट का हमारा बेयर एक्ट है जिसमें हमको एमसीक्यू क्वेश्चन भी देखने के लिए मिल रहा है। यही जो हमारा किताब है इसी किताब के बारे में हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं। अभी इसी किताब के अंदर के कंटेंट को भी मैं आपके सामने यहाँ पे धूमधाम से रखने वाला हूं। तो ये पहला आपने देख लिया। अगर हम सेकंड किताब की बात करते हैं साथियों तो ये हमारा जो किताब है ये 9 एक्ट विशेषांक के नाम से निकाला जाता है और ये जो किताब निकाली गई है साथियों ये हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए निकाली गई है, क्योंकि इसके पहले ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में डिस्कस कर लिया है इंग्लिश के सभी बुक्स को, इसीलिए ये हिंदी का बुक है और हिंदी लैंग्वेज में ये निकाला गया है। ये law success और विधि भारती के कोलाबरेशन के साथ इस बुक को निकाला जाता है। ये बुक है खास करके उत्तर प्रदेश सिविल जुडिशरी के एग्जामिनेशन के लिए निकाला गया। साथियों आप सभी लोगों को पता है कि यूपी सिविल जज की अगर हम बात करते हैं तो 2022 में इसको सिलेबस के रूप में शामिल किया गया और वो भी जीके के रूप में शामिल किया गया।
लेकिन अगर हम एमपी को देखते हैं, अगर हम राजस्थान को देखते हैं, तो वो हमसे पहले ही इस चीज को शामिल कर लिए थे और उनके द्वारा बार-बार उनके एग्जामिनेशन में पूछा जाता था और वहीं से हम सभी क्वेश्चंस को क्या किए हैं, वहीं से सभी क्वेश्चंस को हम लोगों ने ऑब्जर्व किया। हमारे एग्जामिनेशन में जेएमएल भी पूछा गया है, जो 2022 में हमारा एग्जामिनेशन हुआ था उसमें भी पूछा गया था। तो उन सभी चीजों का यहाँ पे आप प्रारंभिक परीक्षा के तौर पर देख सकते हैं कि एमसीक्यू क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। और ये खास करके ये जो किताब बनाई गई है साथियों, ये प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन को देखते हुए ही बनाया गया है। इसमें आपको एमसीक्यू टाइप के question, multiple choice, multiple choice type के क्वेश्चन आपको इस किताब के अंतर्गत देखने के लिए मिल रहा है। अब इसके अंतर्गत आपको क्या-क्या देखने के लिए मिलेगा, 9 एक्ट पर वस्तुनिष्ठ प्रश्न पत्र प्रारंभिक परीक्षा हेतु, मींस कि जो आपका प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होता है उसी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको चीजें देखने के लिए मिलेगा। 9 एक्ट पर निर्देशक एवं नवीनतम वाद, जो भी केस लॉ हो सकते हैं वो केस लॉ आपको देखने के लिए मिलेगा। और करंट अफेयर्स, जो भी हमारे करंट अफेयर्स होते हैं, जैसे हमारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो सभी को यहाँ पे डालने का प्रयास किया गया है। और आप देख सकते हैं ये जो किताब निकाला गया है साथियों, ये विधि भारती पब्लिकेशन के द्वारा निकाला गया है। आप इस किताब को फ्लिपकार्ट पे, अमेजॉन पे और साथ ही साथ विधि भारती पब्लिकेशन पे भी जाकर के परचेस कर सकते हैं। अगर हम इस किताब को हार्ड कॉपी में शो करना चाहें तो ये साथियों ये किताब है। अभी हम इसके अंदर के मटेरियल को, अंदर के कंटेंट को भी आपके सामने एक एक करके रखने वाले हैं। बस आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा कि क्या कंटेंट यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। आगे एक और किताब है हमारा हिंदी मीडियम में, क्योंकि साथियों विधि भारती पब्लिकेशन और law success आपको लेकर के बहुत सीरियस है, इसीलिए लगातार वो 9 माइनर एक्ट्स पे किताब निकाले जा रहा है, चाहे वो मीडियम कोई भी हो, हिंदी हो या फिर इंग्लिश हो। अगर हम 9 एक्ट विशेषांक की बात करते हैं साथियों, तो ये भी law success की ही पब्लिकेशन है और उत्तर प्रदेश सिविल जज के लिए ही ये भी निकाला गया है। अब ये किस तरह से निकाला गया है साथियों, अगर हम इस किताब में बात करते हैं तो यहाँ पे आप देखने के लिए मिल रहा होगा सामान्य ज्ञान जीके प्रश्न पत्र फर्स्ट और प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा हेतु ये निकाला गया। अभी तो जो आप लोगों ने पहला किताब देखा है वो सिर्फ और सिर्फ प्रिलिमिनरी बेस्ड ही था, लेकिन ये जो किताब निकाली गई है इसमें preliminary as well as main दोनों एग्जामिनेशन को फोकस्ड करते हुए इस किताब को निकाला गया है, जिसमें आपको क्या देखने के मिलेगा, प्रश्नोत्तर मींस की question format, question answer format आपको देखने के लिए मिलेगा। जैसे मैंने इंग्लिश लैंग्वेज का अभी आपको ऑब्जर्व कराया था कि इंग्लिश में किस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, साथ साथ जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उसमें क्या-क्या आंसर फ्रेमिंग करना होता है, कितने वर्ड लिमिट में हमको लिखना होता है, वो सारी चीजों को मैंने आपको ऑब्जर्व कराया था अपने इंग्लिश वाले में। तो उसी प्रकार से हिंदी वाले में भी मैं आपको यहाँ पे ऑब्जर्व कराने वाला हूं। तो ये इस किताब की खासियत है। अगर हम इस किताब के मुख्य आकर्षण के बारे में देखेंगे कि हाँ इसमें क्या-क्या दिया है, तो 9 माइनर एक्ट पर एमसीक्यू क्वेश्चन तो दिया है जो कि हमारे प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ इसमें करंट अफेयर भी आपको देखने के लिए मिलेगा। 9 एक्ट पर मुख्य परीक्षा हेतु प्रश्न उत्तर भी आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ 9 एक्ट पर निर्देशक एवं नवीनतम वाद, जो हमारे केस लॉ रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं वो केस लॉ रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको इस किताब के अंतर्गत देखने के लिए मिलेगा।
कर उत्तर प्रदेश सिविल जज मुख्य परीक्षा में पूछे गए विगत 2003 से लेकर के 2018 तक के प्रश्नों के हल प्रश्न पत्र भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। अब आप कहेंगे कि ये क्या होता है, जो 2003 से लेकर के 2018 के बीच में जो भी हमारे मेन एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाए गए हैं, प्रिलिमिनरी की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मेन एग्जामिनेशन जो आपके यूपीजे के कराए गए हैं उसका सॉल्व पेपर आपको इसी किताब के अंतर्गत देखने के लिए मिलेगा। तो ये आपके लिए एक अच्छा पॉइंट है और ये भी किताब विधि भारती पब्लिकेशन की ही then है और इन्हीं के द्वारा ही ये किताब भी निकाली जाती है। आप चाहेंगे तो फ्लिपकार्ट, अमेजॉन और विधि भारती पब्लिकेशन कहीं पे भी आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, कहीं से भी आप ले सकते हैं। अब आप यहां पर एक एक चीजों को आप अब ऑब्जर्व करने वाले हैं। अब यहां से देखिए, अगर हम विषय सूची की बात करते हैं तो प्रारंभिक परीक्षा हेतु महत्वपूर्ण धाराओं की अगर हम बात करते हैं तो माता-पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम की हम बात करते हैं 2007 की, तो उससे रिलेटेड सारे चीजों को यहां पे आपको देखने के लिए मिलेगा। पूरा जैसे इंडेक्स होता है, इंडेक्स वाइज इसको बनाया गया है कि क्या-क्या जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी से आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपको प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन देना होता है तो आपको इंडेक्स रटने की आवश्यकता होती है, इंडेक्स पढ़ने की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार से ये भी बताया गया है कि आपको इंडेक्स कैसे याद करना है, इसीलिए इंडेक्स पहले आपको दे दिया गया है। अगर हम कंटेंट की बात करते हैं, important section for preliminary examination की, तो वही चीज है, तो बेयर एक्ट है तो हिंदी लैंग्वेज में भी है, साथ साथ इंग्लिश लैंग्वेजेस में है, दोनों लैंग्वेजेस में यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ एक कहा जा रहा है कि बाइलिंगुअल देंगे और दे रहे हैं सिर्फ और सिर्फ सिंगल लैंग्वेज में, ऐसा नहीं होता है। अगर बेयर एक्ट अगर मैं बता करके दे रहा हूं आपको, मैं बेयर एक्ट बता रहा हूं क्योंकि हम इस किताब की बात कर रहे हैं और ये जो है हमारा पहला किताब ये बेयर एक्ट है और बेयर एक्ट के साथ साथ हम एमसीक्यू भी आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। और ये जो किताब है साथियों ये बाइलिंगुअल है, बोथ लैंग्वेजेस में है, Hindi as well as English में है। अब इस किताब में आप देखिए कि आगे क्या-क्या चीज है, ये तो पूरा का पूरा आप आगे का फॉर्मेट इसका देख रहे हैं। देखिए वही चीज गर्भ का चिकित्सीय समापन अधिनियम 1971 की अगर हम बात करते हैं तो वही आपको हिंदी में यहाँ पे इंडेक्स देखने के लिए मिल रहा है। आप लोगों ने इंडेक्स को देख लिया, अब अंदर के इसके मटेरियल को देखिए। अब अंदर के मटेरियल को अगर देखेंगे तो ये आप कहेंगे कि ये तो क्या इसमें दिया जा रहा है, ये तो नेट पे भी अवेलेबल है, लेकिन नेट वाला आप अच्छे से नहीं पढ़ पाएंगे, आप उसमें इस तरह से मार्किंग नहीं कर पाएंगे। लेकिन जब आपके पास हार्ड कॉपी होगा तो हार्ड कॉपी में आप क्या करेंगे, इस चीज को अगर मार्क करना है तो आप यहाँ पे मार्क कर सकते हैं। यहाँ पे अगर चीजों को लिखना होगा तो आप चीजों को क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। इसीलिए हार्ड कॉपी से पढ़ने के लिए आपको सलाह दी जाती है और इसीलिए ये सारी चीजों को यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है। ये बेयर एक्ट है और बेयर एक्ट से आप लोग भली भांति यहाँ पे परिचित हैं।
बोथ लैंग्वेजेस में है, Hindi as well as English में, दोनों में यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया गया है। अब आगे चलते हैं, आगे वही चीज है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसीलिए इन सभी चीजों का दो दो चार चार पेज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं, जिससे कि आप लोगों को पता चल जाए कि हाँ इसमें क्या है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट किताब की। जो नेक्स्ट किताब है साथियों, विधि भारती पब्लिकेशन दो सौ रुपए में आपको प्रोवाइड कर रहा है। साथ ही साथ जो भी डिस्काउंट होगा विधि भारती पब्लिकेशन पे आप देख सकते हैं, अमेजॉन पर देख सकते हैं, फ्लिपकार्ट पर देख सकते हैं, और अगर प्रयागराज में है तो शॉप पे भी आप जा करके देख सकते हैं। साथ ही साथ हम अगर यहाँ की बात करते हैं कि इस किताब में आपको क्या दिया है, तो उत्तर प्रदेश सिविल जज मुख्य परीक्षा हल प्रश्न पत्र की हम बात करते हैं। जो हल प्रश्न पत्रों की हम बात कर रहे थे कि 2003 से लेकर के 2018 तक का वो पूरा दे रखा है कि किस पेज नंबर से लेकर के किस पेज नंबर पे हमको ये देखने के लिए मिलेगा। जैसे आप यहां पर देखिए 2003 का हल प्रश्न पत्र मेन एग्जामिनेशन की हम बात कर रहे हैं, प्रिलिमिनरी की नहीं, मेन एग्जामिनेशन। पेज नंबर 100 से लेकर के 105 में आपको, 2006 का आपको 106 से लेकर के 114 तक, 2012 का 115 से लेकर के 124 तक, 2013 का 125 से 136 तक, 2015 का 137 से 147, 2016 का 148 से 152, 2018 का 153 से 160। इसी पेज नंबर पे आपको ये मेन एग्जामिनेशन जो हमारे प्रीवियसली हो चुके हैं, आपको एक टेंटेटिव आइडिया मिल जाएगा कि किस तरह से कितने लेंथ में हमको आंसर लिखने की आवश्यकता होती है, उस लिए भी इस किताब को फ्रेम किया गया है। आगे आप किताब के अंदर के चीजों को आप यहाँ पे ऑब्जर्व करिए। क्या कह रहा है साथियों, यहाँ पे ये है सिविल जज प्रारंभिक परीक्षा नौ एक्ट। यहाँ पे माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण कल्याण अधिनियम 2007 की हम बात करते हैं। अगर हम एक्ट नंबर की बात करते हैं तो 56 नंबर का एक्ट है ऑफ 2007 की। प्रवर्तन तिथि की बात करते हैं तो 29 दिसंबर 2007 यहाँ पे रखा गया। यहाँ पे भी आप अगर ऑब्जर्व करेंगे चीजों को तो यहाँ पे भी आपको वन लाइनर फॉर्म में आपके लिए क्या दे दिया गया है, सबसे पहले इंडेक्स इस किताब के भी अंतर्गत दे दिया गया है कि जब आप किताब पढ़ेंगे तब गीता और रामायण के जैसे आप क्या करेंगे, इंडेक्स को एक बार रट लेंगे। इंडेक्स रट लेंगे तो मान के चलिए कि 30 से 40% आपने क्या किया, एक्ट को आपने निपटा दिया। अब उसके बाद से अब यहां पर आप देखिए इसी एक्ट का वन लाइनर किसी के द्वारा भी नहीं फॉर्म किया गया, लेकिन विधि भारती पब्लिकेशन आपके लिए वन लाइनर भी फॉर्म करके दे रहा है। इन माइनर एक्ट का भी वन लाइनर आपके लिए फॉर्म करके दे रहा है, मेजर एक्ट का भी वन लाइनर फॉर्म करके आपको दे रहा है। तो आप यहां पर देख सकते हैं लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था। लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम क्रमांक संख्या क्या है, लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2007 का विस्तार कहां तक है। तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल रहा है और ये सारी की सारी चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं।
इसीलिए मैं यहाँ पे इन चीजों को ऑब्जर्व कराने के लिए आया हूं। ये ऑब्जर्व कराने के लिए आप कहेंगे कि ये तो हम जाकर के शॉप पे भी देख सकते थे, लेकिन जो दूर दूर हमारे साथ के जो दोस्त हमारे बैठे हैं, जो हमारे भाई बैठे हैं, जो हमारी बहनें बैठी हैं, उन तक ये बुक कैसे पहुंच सकता है, वो किस तरह से ऑब्जर्व करेंगी, उसी उन्हीं लोगों के लिए इस बुक को ऑब्जर्व कराया जा रहा है, जो कि आपको सिंगल वन लाइनर फॉर्मेट में ये किताब दिया जा रहा है, जो कि इस किताब में बताया नहीं गया है कि वन लाइनर फॉर्म में है, लेकिन जब आप अंदर जाएंगे तो आपको देखने के लिए मिलेगा कि हाँ ये किताब जो है ये वन लाइनर फॉर्म में भी आपके लिए बनाई गई है। आगे हम चलते हैं यहाँ पे साथियों, आगे यहाँ पर देखते हैं कि और क्या-क्या चीजें, सारा का सारा एक्ट आप देखिए कह रहा है बालकों से संरक्षण अधिनियम 2012, जिस तरह से ये दिया है उसी तरह 9 का 9 माइनर एक्ट आपको क्या करने के लिए आपको वन लाइनर फॉर्मेट में देखने के लिए मिलेगा। और जब आप किसी भी चीज को वन लाइनर फॉर्म में अगर पढ़ लेते हैं, एमसीक्यू बेस्ड में पढ़ लेते हैं, बेयर एक्ट प्रोविजन के साथ पढ़ लेते हैं, कहां भूलेगा, कैसे भूलेगा, भूलना ही तय नहीं है। तो इसीलिए इन सभी चीजों को अब यहाँ पे आप क्वेश्चंस को भी देख सकते हैं, जो एमसीक्यू क्वेश्चन, जैसे क्वेश्चन नंबर 39 की हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 40 की बात करते हैं, तो ये सभी के सभी क्वेश्चंस को आप क्या कर रहे हैं, यहाँ पे सभी के सभी क्वेश्चंस को आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर रहे हैं पॉजिटिवली। आगे हम चलते हैं, इन सभी का आंसर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी का आंसर उसके नीचे एज अ प्रैक्टिस सेट के रूप में आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। आगे हम चलते हैं, जैसे यहाँ पे आप देखें घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की अगर हम बात करते हैं तो क्या-क्या इस एक्ट में आ रहा है, किस प्रकार के क्वेश्चन हमारे में बन रहे हैं। जैसे मैंने क्वेश्चन नंबर 82 से लिया है, 83 से लिया है, जो रैंडमली पेज जो वहां से भी मीन्स की इन टोटलिटी ये आप न कहें कि मैं तो लाइन से सिर्फ आगे का जो बुक का अच्छा पोर्शन था वो मैं लेकर के चला आया हूं, जो खराब पोर्शन था मैंने छोड़ दिया, नहीं ऐसा नहीं है। मैंने रैंडमली पेज को सेलेक्ट किया है और रैंडमली इस किताब को मैं आपके सामने रख रहा हूं। आप आगे चलते चलिए और देखते चलिए कि अभी इन सभी का भी वन लाइनर फॉर्मेट में आपको देखने के लिए मिलेगा। अब आप यहां पर देखिए गर्भ का चिकित्सीय समापन अधिनियम 1971 की अगर हम बात करते हैं तो इसका भी एमसीक्यू क्वेश्चन आपको यहां पर देखने के लिए मिल रहा है। और एमसीक्यू क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये जो एमसीक्यू क्वेश्चन होता है साथियों, विभिन्न विभिन्न जगहों पे जहां पे हमारे पहले से इनको डाल रखा गया है वहां से हम लोग क्वेश्चंस को लेते हैं कि हाँ इस एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछा गया था, इस टाइम पूछा गया था, तो ये हमारे भी यूपीजे के एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, उसीलिए उन सभी चीजों को यहाँ पे रखा गया है। एक हमारा जो नेक्स्ट किताब है हिंदी मीडियम में वो चार सौ रुपए का है, आपको यहाँ पे प्राइस मैं दिखा देना चाहता हूं और आप जो भी इसमें डिस्काउंट होगा वो आप जा करके आप चेक कर सकते हैं। अब इसमें देखिए करंट अफेयर आपको देखने के लिए मिल रहा है और ये करंट अफेयर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर होता है, क्योंकि ये हमारे सिलेबस का पार्ट होता है और इसको हम लोग इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के नाम से जानते हैं। और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से बार बार आपके एग्जामिनेशन में जब आप जीके का पेपर को ऑब्जर्व करेंगे तो उसमें इस टाइप के करंट अफेयर्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। यूएनओ से, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, खूब भर भर के उनके चार्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनके पूरे अंग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उन्हीं सभी चीजों को यहाँ पे रखा गया है। देखिए करंट अफेयर की बात करते हैं, करंट अफेयर में आप क्या पढ़ेंगे? पुरस्कार के बारे में पढ़ेंगे, पदक के बारे में पढ़ेंगे, सम्मान के बारे में पढ़ेंगे, नोबेल पुरस्कार की घोषणाओं के बारे में पढ़ेंगे 2022 में जो हुआ था। अगर हम करंट की बात करते हैं तो 2023 वाला भी आप पढ़ करके जाएंगे, अगर जैसे ही आपका हो जाता है। तो यहाँ पे सभी चीजों को आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है कि किस किस प्रकार से क्या क्या चीजें होंगी, यहाँ पे रखने का काम किया गया है। खेल संगठनों के प्रमुख के बारे में हमको देखने के लिए मिलेगा, जैसे क्या क्या न्यूजीलैंड में इंदिरा नूई के बारे में, फिर थॉमस बाख के बारे में, जो इन सभी चीजों के बारे में, इन सभी चीजों को हमको देखने के लिए यहाँ पे मिल रहा है, जो कि हर एक संगठन से यहाँ पे बात कर रहा है। अगर हम रक्षा उपकरण की बात करते हैं, उपकरण देखेंगे किस देश में विकसित किया गया है, क्या है। जैसे हेलिना की हम बात करते हैं तो इसको हेलिना को कहाँ विकसित किया गया है, तो भारत में विकसित किया गया। टैंक रोधी टाइप का ये मिसाइल होता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके क्या होते हैं, सटीक आपके एग्जामिनेशन में जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से बैठते हैं। और ये जीके ही जो होता है अच्छे अच्छे लॉ पढ़ने वालों को हिला करके रख देता है उनके एग्जामिनेशन में, क्योंकि लॉ तो लॉ स्टूडेंट पढ़ ही लेता है, लेकिन जहां जीके आ जाता है वहां बेचारा उसके कदम डगमगा जाते हैं। इसीलिए इन सभी किताबों को आपको देखना, इन सभी किताबों को पढ़ना आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं, संगठनों के प्रमुख नामों की अगर हम बात करते हैं, मैंने आपसे ऑलरेडी बता दिया है कि यूएनओ से भी आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसको हम लोग यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के नाम से भी जानते हैं। तो ये ऐसे ऐसे जगह हैं, ऐसे ऐसे टॉपिक है जहां से बार बार आपके एग्जामिनेशन में घूम फिर के क्वेश्चन पूछना ही तय है। और अगर आप आईबीआरडी को छोड़ दे रहे हैं, नैम को छोड़ दे रहे हैं, आईएमएफ को छोड़ दे रहे हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ देते हैं, अन अनसीटीएडी को छोड़ देते हैं, तो इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन जो होते हैं, जो कि इंटरनेशनल रिलेटेड होते हैं, ये सारे के सारे हमारे एग्जामिनेशन के पार्ट होते हैं और इस तरह से आते हैं। और ये सभी के सभी हमारे 9 माइनर एक्ट के ही अंतर्गत आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। यहाँ पर देखिए, माता पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण अधिनियम की बात करते हैं जो कि 2007 का है। इसमें भी आप एमसीक्यू को देख सकते हैं कि सभी एमसीक्यू ऐसे बैठाया गया है जो कि स्टार्टिंग लेवल से, मींस कि एकदम स्टार्टिंग से लेकर के लास्ट तक का जो हमारा सेक्शन बनता है, जो लास्ट तक का हमारा चैप्टर बनता है, उस तक में ये फिट बैठाने का काम किया गया है। एक एक किताब के अंतर्गत आप अगर देखेंगे तो साथ साथ इसका पूरा आंसर जो होता है, पूरे आंसर को भी यहाँ पे आपके सामने रखना गया है। अब यहाँ पर देखिए कर रहा है लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 की बात करते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि main examination point of view से आपको देखने के लिए मिल रहा होगा, एक प्रश्न देखने के लिए मिल रहा होगा। मैं इसको थोड़ा सा, एक मिनट, थोड़ा सा मैं इसको छोटा करने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए मैं छोटा, हाँ देखिए ये चीजें आपको दिख रही होंगी। देखिए यहाँ पे पास्को एक्ट से रिलेटेड 2012 के उद्देश्य एवं विशेषताओं को बताइए, बताते हुए इस तथ्य को समझाइए कि अन्य दंड विधियों के होने के बाद भी इसे पारित करने की आवश्यकता क्यों पड़ी। जाहिर सी बात है तमाम प्रकार के हमारे आईपीसी में एक्ट प्रोवाइड किए गए हैं, लेकिन आईपीसी के होते हुए भी इस पास्को एक्ट को पास करने की क्या आवश्यकता पड़ गई। ऐसा तो नहीं था कि आईपीसी हमारा एट that time incompetent हो गया था कि हमको इस एक्ट को पास करने की आवश्यकता पड़ गई। उसी एक्ट को पास करने के बारे में हमको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि हाँ क्या जरूरत पड़ गई थी कि इस टाइप के एक्ट को पास करने की जरूरत पड़ी है, हमारे ऊपर एक और एक्ट का बोझ हमारे ऊपर डाला गया। तो इस प्रकार से आप मेन पॉइंट ऑफ व्यू से भी इस किताब को आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश सिविल जज के लिए यहाँ पे क्वेश्चंस को देखिए, इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में रेस किए जाते हैं। इसीलिए इन सभी चीजों को आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं साथियों, यहाँ पे आप ऑब्जर्व करते हुए चीजों को चल रहे हैं। कह रहा है कि भारत के राष्ट्रपति किसी खास विधेयक पर उच्च न्यायालय के विचार विचारों को किन तरीकों से प्राप्त कर सकते हैं। अब आंसर यहाँ पे रखा गया है और आंसर को अच्छे तरीके से सजा करके, क्योंकि यहाँ पे एक्सपर्ट्स का दिमाग लगा है और एक्सपर्ट्स के द्वारा इन सभी चीजों को बनाने का काम किया जाता है। तो आप जब इन सभी चीजों को देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, पूरा देखिए, पूरा यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के एक एक आर्टिकल्स का यहाँ पे ऑब्जर्वेशन, एक एक आर्टिकल्स को यहाँ पे रखने का काम किया गया है, जिससे कि आपका आंसर जो हो एक रचनात्मक आंसर बन करके आपके सामने आए। और यही चीज आपको सीखने की लास्ट तक आवश्यकता होती है। यहाँ पे भी मेन पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखिए कि क्वेश्चन यहाँ पे भी दे रखा है। तो एक बुक आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन हो जाता है साथियों। यहाँ पे अगर हम इसकी बात करते हैं तो अब कोई ऐसा चीज नहीं है जो कि मैं यहाँ पे आपके लिए लाया हूं और मैं आपको सामने शो नहीं किया हूं। अगर हम किताबों की बात करते हैं साथियों तो हिंदी मीडियम में विधि भारती पब्लिकेशन के द्वारा ये तीन किताबें बनाई जाती हैं और इसी तीनों किताबों के बारे में मैंने आपसे ऑलरेडी चर्चा कर लिया है। इन तीनों किताबों को मैंने आपको होपफुली दिखा भी दिया। एक किताब ये दूसरे नंबर का हमारा किताब हो गया और ये जो हो गया हमारा साथियों तीसरे नंबर का किताब हो गया, जो कि बेयर एक्ट फॉर्मेट में है। तीन किताब बनाई जाती हैं विधि भारती पब्लिकेशन के द्वारा हिंदी लैंग्वेजेस में और इंग्लिश लैंग्वेजेस में चार किताबें बनाई जाती हैं, जो कि वो ऑलरेडी मैंने एक आपको सेपरेट वीडियो में उसका मैंने जिक्र कर रखा है। तो साथियों अगर ये वीडियो आपके लिए अच्छा है, हेल्पफुल है, तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए किस टाइप के बुक्स का वीडियो लेकर के आऊं, क्या मेजर एक्ट से रिलेटेड बुक्स का लेकर के आऊं या यूपी जुडिशरी से रिलेटेड किसी बुक के बारे में मैं आपके लिए किसी भी प्रकार का रिव्यू लेकर के आऊं। जो भी आपका कमेंट आएगा उस कमेंट के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे वर्क करूंगा। तो साथियों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।